Good morning all of you. मैं डॉक्टर सुरजीत आपका आपके Learno पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों आइए बात करते हैं यहाँ पर Rajasthan public service commission assistant professor के नोटिफिकेशन की। नोटिफिकेशन को यहाँ पर टू द पॉइंट मैं देखने देखूंगा और आप लोग को बहुत ही सिंप्लीफाई में एक्सप्लेन कर दूंगा और जितने भी बच्चे हैं सभी का क्वेश्चन यहाँ से कोशिश करूंगा आप लोग जो भी डाउट्स हैं, ठीक है, वो सब क्लियर हो सके और इस वीडियो देखने के बाद आपके कोई भी डाउट्स ना बचे। फिर भी यदि कोई डाउट्स रह जाता है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, यह काफ़ी समय से इंतजार किया जा रहा था कि Rajasthan public service commission vacancy निकाले और एक कमीशन एच पी एस सी हरियाणा की भी वैकेंसी कभी भी आ सकती है और साथ में यूपी एच एस सी जिसकी टेस्ट सीरीज भी मैं जल्दी लॉन्च कर रहा हूं और यूपी एच एस सी की जो टेस्ट सीरीज है इसके बारे में इसी वीडियो को लास्ट में बताऊंगा, ठीक है, तो आप उसे भी देख लें। ये तीन स्टेट है थे जिनका इंतजार था, तो इसमें से एक राजस्थान ने अपना नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है और हरियाणा का जस्ट आने ही वाला है, नवंबर या दिसंबर तक वैकेंसी आ जाएगी और उत्तर प्रदेश का 25 नवंबर तक तो डेफिनेटली वैकेंसी आने की प्रबल संभावना जहां तक मुझे इंफॉर्मेशन मिल रही है, ठीक है। बट यदि नहीं आती तो मुझे ब्लेम मत करिएगा, बट आएगी वैकेंसी इसी साल, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं RPSC का, तो 918 वैकेंसी है टोटल, ठीक है। बहुत सारे सब्जेक्ट कवर होंगे, botany, chemistry, math, physics, English, history, geography, science, music etcetera etcetera, ठीक है, संस्कृत वगैरह। और इसकी बात करेंगे तो वहाँ पर देखिए 9 नवंबर से आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। और 9 नवंबर क्यों किया गया है, क्योंकि छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम 8 को खत्म हो रहा है, उसके बाद इन्होंने किया कि 9 नवंबर 2020 से आवेदन कर सके आप लोग, ठीक है। देखिए लास्ट डेट क्या होगी इसका रजिस्ट्रेशन की, 8 दिसंबर 2020, ठीक है। और इसमें आप लोग जो डिटेल्स है देखिए, age limit, procedure, experience, qualifications, आप ये सब तो यहाँ मैं एक्सप्लेन कर ही दूंगा, बट फिर भी आवेदन करने के पूर्व आप लोग एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर पढ़ें, पढ़ें, ठीक है। मेरे से या बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, फेसबुक पे है, बहुत सारे टीचर्स हैं, ठीक है, कई सम्मानित टीचर भी यूट्यूब चैनल्स पे हैं। आप बार-बार अधिक अधिक लोगों से पूछेंगे, ठीक है, उससे बेहतर होगा कि आप किसी एक पे भरोसा रखिए, चाहे मुझ पे या किसी भी शिक्षक पर। सभी शिक्षक अपने विवेक के अनुसार जो भी स्पष्ट जानकारी होती है सभी प्रोवाइड करते हैं, सभी योग्य होते हैं, ठीक है। कम से कम नेट जे आर एफ है तभी यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, तो ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग बस इतना एडवाइस रहेगा कि आप यूट्यूब चैनल पे, फेसबुक पे अपना समय ना गंवा करके एक बार खुद से ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ लें, पाँच दस मिनट निकाल करके, ठीक है। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स मैंने बता दिया है। अब बात करते हैं वैकेंसी की। देखो बच्चों, वैकेंसी के जहाँ तक बात है तो आप कुछ कुछ मैं बता देता हूँ और ज़्यादातर आप खुद देख लेंगे, ठीक है। बॉटनी में है थर्टी थ्री, केमिस्ट्री में forty, math, physics, zoology, A B S T, ठीक है, इकोनॉमिक का सब्जेक्ट है ये, ठीक है। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन ये भी इकोनॉमिक्स का है। Textile dyeing and painting one vacancy है। Zoology, law, drawing and paintings, economics, English, geography, Hindi, history, sociology, music, vocal, philosophy two vacancy, political science fifty seven vacancy, public administration six vacancy, Sanskrit thirty nine vacancy, Urdu five vacancy. एक बच्चा बार बार कमेंट करता है कि संस्कृत का कवर नहीं करते, बच्चा देखो ये संस्कृत का भी है। उर्दू, ठीक है, उर्दू के लिए भी बच्चे परेशान होते हैं। होम साइंस, फूड न्यूट्रिशन में एजुकेशन, होम साइंस की तीन चार सब्जेक्ट है वो सब देख लीजिए। Food education, extension, home management, child development और क्लॉथिंग टेक्सटाइल्स, ठीक है। और एग्रीकल्चर में एनोटोमोलॉजी का है वन वैकेंसी है, पंजाबी की यहाँ पर टू वैकेंसी है, ठीक है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख लेंगे तो जनरल कैटेगरी का जो वैकेंसी है उसके लिए यहाँ पर टू नाइन फोर, दो सौ चौरानवे पोस्ट जनरल कैटेगरी के लिए है। यहाँ पर मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा, आप अदर स्टेट से हैं तो आपकी फाइट यहाँ पर ही होगी, ठीक है। दो सौ चौवन पोस्ट में सभी विषयों में किसी भी वैकेंसी में यदि एक वैकेंसी है जनरल सब्जेक्ट जनरल कैंडिडेट्स के लिए तो उसमें अदर भी सेलेक्ट हो सकता है। सिंपल भाषा में है, एक वैकेंसी है, यदि आप अदर स्टेट से हैं, उत्तर प्रदेश से हैं, बिहार से हैं, केरला से हैं, तमिलनाडु से हैं, हिमाचल प्रदेश से हैं, ठीक है, किसी भी राज्य से हो सकते हैं, और अपना नागालैंड से, अरुणाचल प्रदेश से हैं, किसी भी राज्य से यदि एक ही वैकेंसी है जनरल कैंडिडेट के लिए तो आप सेलेक्ट हो सकते हैं, बेशक आप कट ऑफ जो भी है निर्धारित होगा उसके अंतर्गत आएंगे तो, ठीक है। चलिए फिर यहाँ बात कर लेते हैं SC candidate, SC, ST, OBC, EWS, MBC, ठीक है, यह सारी रिजर्व कैटेगरी है जो कि इस होम स्टेट के लिए, जो राजस्थान से रिजर्व कैटेगरी उनके लिए है, ठीक है। और यहाँ पर पे स्केल की बात करेंगे तो एकेडमिक पे लेवल यहाँ पर सिक्स एंड थाउजेंड का है और इसका सैलरी अबाउट बनती है, जहाँ तक मुझे इसका पता है पचपन के आसपास सैलरी बनती है, ठीक है।
हाँ पचपन के आसपास, हाँ ठीक है, पचपन, हाँ ठीक है, पचपन के, ठीक है। सैलरी के बारे में आप लोग फाइट मत करिएगा क्योंकि मुझे एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, पर मुझे लगता है इतना ही होगी, ठीक है। चलिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो good academic record with at least 55% marks are in equivalent grade in point scale whenever grading system allowed at master degree level in the relevant subject from an Indian university or in equivalent degree from an accredited foreign university, ठीक है। आपका पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे 55% मार्क्स होना चाहिए तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। Candidate must have clear the national eligibility test conducted by UGC, CSIR or similar test accredited by the UGC like SLET या सेट आपका यहाँ पर उत्तीर्ण होना जरूरी है, ठीक है। राजस्थान से हैं तो यदि आप RPSC से राजस्थान से सेट हैं, स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई है, तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं और नेट है तो आवेदन कर सकते हैं। मतलब क्या हुआ, पीजी प्लस नेट या सेट, ठीक है, तो आप आवेदन कर सकते हैं यहाँ पर। और जिन्हें पीएचडी से देखिए, candidate who are or have been awarded a PhD degree in accordance with the University Grant Commission minimum standard and procedure for the award of PhD degree regulation 2009 shall be exempted from the requirement of minimum eligibility condition of NET SET SLET से आपको छूट दी जाएगी जो कैंडिडेट्स पीएचडी 2009 के रेगुलेशन के परिप्रेक्ष्य में अवार्डेड हुए हैं, ठीक है। NET SLET SET है shall also not be required for such master program in the discipline for which NET SLET SET is not conducted. जिन विषयों में, जिन विषय विशेष में नेट या सेट आयोजित नहीं किया जाता है वहां पर आप सिर्फ पीजी है तो भी आवेदन कर सकते हैं। एज क्राइटेरिया की बात करेंगे तो 21 साल से चौ-, 40 साल तक एज क्राइटेरिया है। आप 40 साल तक किसी भी राज्य से तो आवेदन कर सकते हैं और इसमें होम स्टेट के लिए, आ, कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, ठीक है। उसके लिए आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं ऑफिशियल। और यहाँ पर देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा आपका। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा 200 मार्क्स एंड इंटरव्यू होगा आपका 24 मार्क्स का, ठीक है। 200 नंबर का लिखित परीक्षा होगी जिसमें 150 आपका सब्जेक्ट से होगा और 50 मार्क्स राजस्थान जनरल स्टडी का होगा और 24 मार्क्स आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है।
और आप लोग अप्लाई करने से पूर्व ऑफिशियल नोटिफिकेशन ज़रूर से ज़रूर पढ़ें। चलिए एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं, विस्तृत विज्ञापन है, यह कंप्लीट नोटिफिकेशन है, ठीक है, कंप्लीट यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट। देखिए 2 नवंबर 2020 को यह नोटिफिकेशन आया था आपका, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर, ठीक है। संयुक्त विज्ञापन संख्या पर दिया गया है और आयोग द्वारा कॉलेज शिक्षा विभाग के लिए राजस्थान शिक्षा सेवा महाविद्यालय शाखा नियम 1986 के अंतर्गत सहायक आचार्य असिस्टेंट प्रोफेसर के निम्नलिखित विषयों विषय पदों पर भारतीय हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यह पद अस्थायी है तथा विभाग से प्राप्त कुल रिक्त पदों की संख्या पदों की संख्या में कमी वृद्धि की जा सकती है एवं उनमें आरक्षित पदों की संख्या निम्नानुसार है। अब देखिए मैंने इसे अलग से आप लोगों के सिंप्लीफाई करके बता दिया हूँ, ठीक है। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में 127 वैकेंसी सर्वाधिक यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। आप इसे वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं या फिर नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो टोटल वैकेंसी यहाँ पर है 918, ठीक है। और यहाँ पर बात करेंगे, देखिए ये सब ईडब्ल्यूएस क्या है, क्या चीज़ें है रिजर्वेशन का, ये सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। देखिए आपका एलिजिबिलिटी की बात कर रहे हैं, मैंने आपको बिल्कुल सब चीज़ें बता दिया है, ठीक है। और यहाँ पर गुड एकेडमिक रिकॉर्ड भी जो बात हो रही है, मैंने इसे भी आपको बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण यहाँ पर नोटिफिकेशन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग की राज्य स्तरीय पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण मान्य है 1 जून, ठीक है। ये देखिए एक नया क्लॉज है, 1 जून 2002 से पूर्व किसी भी प्रदेश से स्लैट सेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी पात्र होगा। मतलब जो कैंडिडेट्स 1 जून 2002 से पहले, ठीक है, 2001 में या 2002 जनवरी में जिन्होंने स्लैट परीक्षा उत्तीर्ण की है किसी भी राज्य से, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्रा, महाराष्ट्र, किसी भी राज्य से, तो आप पात्र होंगे। और ई सेम नेक्स्ट है 1 जून 2000 को या उसके पश्चात अन्य प्रदेश से उत्तीर्ण अभ्यर्थी को इस पद हेतु मान्य नहीं माना जाएगा, ठीक है। आप लोग ये दो नोटिफिकेशन इसे ध्यान से पढ़ लें। 1 जून 2002 के पहले, 1 जून 2002 के पहले जिनका रिजल्ट आ चुका है वह यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, अन्य राज्यों के जो सेलेक्ट कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये चीज़ें समझ आ रही आ गई होंगी। यह रिजर्वेशन आप सब देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है।
और यहाँ आयु सीमा की बात मैंने बताया था, देखिए है न्यूनतम इक्कीस वर्ष, इक्कीस वर्ष और अधिकतम चालीस वर्ष, ठीक है। और सैलरी भी मैंने बता दिया है, ठीक है। और चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, हाँ, परीक्षा योजना व पाठ्यक्रम। परीक्षा वस्तुनिष्ठ रूप में ऑनलाइन या ऑफलाइन ली जाएगी। अभी कंफर्म खुद कमीशन नहीं है, ऑनलाइन भी करा सकता है और ऑफलाइन भी, ठीक है। सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे। सभी प्रश्न परीक्षा का विस्तृत पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर शीघ्र ही जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको आवेदन 9 नवंबर 2020 से 8 दिसंबर 2020 रात्रि के 12 बजे तक आपको आवेदन कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और ये सब डिटेल इंपॉर्टेंट्स नहीं है, ठीक है। चलिए, एप्लीकेशन फीस की बात वहाँ पर मैंने मेंशन नहीं किया था, तो आपको यहाँ बता देता हूँ। एप्लीकेशन जो फीस होगी, सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर एवं राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु तीन सौ पचास रुपये, राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदन हेतु दो सौ पचास रुपये, समस्त निशक्त जन राजस्थान की अनुसूचित जाति, राजस्थान की अनुसूचित जनजाति तथा जिनकी पारिवारिक आय ई डब्ल्यू एस ढाई लाख से कम है उनके लिए फीस वन फिफ्टी रुपीज़ रहेगी, डेढ़ सौ रुपीज़ रहेगी, ठीक है। और यह देखिए परीक्षा का जो पैटर्न है ये रहा, subject concern with the post यहाँ पर पचहत्तर मार्क्स का होगा, जिसकी अवधि होगी तीन घंटे। पेपर दो होगा concern subject with the post, यहाँ पर पचहत्तर मार्क्स और इसका तीन घंटे। मतलब आपका जो सब्जेक्ट है उसका दो पेपर कराया जा रहा है और एक इसका तीसरा पेपर है जो जनरल स्टडीज ऑफ राजस्थान है, जिसका यहाँ पर पूर्णांक है, मैक्सिमम मार्क है फिफ्टी, ठीक है। तो टोटल एट आवर्स की परीक्षा है यहाँ पर, ठीक है। और इंटरव्यू है ट्वेंटी फोर मार्क्स का, मैंने बता चुका हूँ ये सब चीज़ें। और सिलेबस के लिए आप कमीशन की वेबसाइट से देख सकते हैं और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको यहाँ पर कवर कर दिया है। आपको फिर भी कोई क्वेश्चंस हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। और यहाँ पर चलिए देख लेते हैं जो मैंने पहले बताया था वीडियो की स्टार्टिंग में, U P H E S C, ठीक है, इसका टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं पेपर वन के लिए।
पेपर वन के लिए टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसकी फीस मात्र, दोबारा यहाँ पर लिख देते हैं क्योंकि थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। देखिए, UP H E S C Uttar Pradesh higher education service commission का जो नोटिफिकेशन रिलीज होने वाला है, नोटिफिकेशन संख्या पचास, उसके पेपर वन पेपर वन का प्रिपरेशन कराएंगे हम, ठीक है। और इसमें आपका जो टेस्ट सीरीज होगी फुल लेंथ टेस्ट सीरीज होगी। इसकी फुल लेंथ टेस्ट ट्वेंटी टेस्ट होंगे, जिसमें पहला टेस्ट और दूसरा टेस्ट, पहला टेस्ट होगा दस नवंबर को, क्योंकि छत्तीसगढ़ का जो अब एग्जाम देने जा रहे बच्चे उन्हें दिक्कत ना हो, इसलिए दस नवंबर को पहला टेस्ट होगा और दूसरा टेस्ट होगा पंद्रह नवंबर को, ठीक है। ये दोनों टेस्ट सभी के लिए निःशुल्क रहेंगे, पर टेस्ट_व्हाट्सएप ग्रुप पे टेस्ट का लिंक दिया जाएगा, आप वहां से जाके एक्सेस कर पाएंगे टेस्ट को, ठीक है। तो जो भी टेस्ट से जुड़ना चाहते हैं वह व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप का जो ग्रुप बनाया गया यूपी, यूपी एच ई एस सी के लिए, उसका लिंक मैं आप वीडियो में दे दूंगा, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। और इसकी फीस रहेगी, संपूर्ण फीस इसकी मात्र रहेगी सात सौ निन्यानवे रुपीज, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने वोट, वोटिंग किया, करीब नाइन्टी बच्चे हो चुके हैं अभी तक, तो इस वोटिंग में उन्होंने कहा है कि सर फीस इतनी कम ही रखिए, तो फुल लेंथ फुल लेंथ का जो टेस्ट होने वाला है एफ एल टी, ठीक है, यू पी एच एस सी, इसकी फीस मात्र सात सौ निन्यानवे रुपीज मैं रख रहा हूँ, ठीक है। इसके पेमेंट के लिए भी आप कभी भी कर सकते हैं जब आपका मर्जी, और या दो टेस्ट देने के बाद भी आप पेमेंट कर सकते हैं। और अभी भी आप प्रवेश लेना चाहें तो आप प्रवेश ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और व्हाट्सएप का जो इसके लिए यू पी एच एस सी के लिए स्पेशल ग्रुप है, उसका व्हाट्सएप पे आप करके ऐड हो सकते हैं, ठीक है। उसका इस, इसका लिंक, व्हाट्सएप लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। घर में सुरक्षित रहे। Thank you so much.